प्रेश की आजादी पर अंकुस लगाया जा रहा है जी हां अब जो है छोटे मोटे जो यूटूब चेनल थे जो पत्रेकारी का चटबते थे अपने लेवल पर अब उन पर भी बेन लगा दिया गया है जी हां आज चेनलों को बेन लगा दिया है सरकार ने यह कहते हुए कि ये एंटि इंडीय कंटेंड परोस रहा था यह ऐसा परोस रहा था जिससे दो समुढ़ाय में जृगर्णा हो यानि के सामपर्देक सद्भाव को बिगारने का काम कर रहा था जी हाँ वो चेनल कौन से है और किन किन पर बेल लगाया गया है और उनका कंटेट किस तरीके का होता था वो सारी चीज़े बताऊँगा लेकिन हद 2014 से शुरू से ही जब से मोधी जी सत्ता में आये ये बात होती आये कि मोधी परधान मंत्री देश नहीं है तमाम लोग यही चीज़े बोलते आये कि परधान मंत्री देश नहीं है सरकार देश नहीं है सरकार के खिलाब बोलना भारत के खिलाब बोलना नहीं हो सकता परधान मंत्री के खिलाब उनसे सवाल करना को क्रिटिसाइज करना देश से देश के खिलाब बोलना नहीं हो सकता लगातार ये सवाल होता आया जी हाँ वहीं दूसरी तरफ सरकार जिस तरीके से लगातार कोशिश कर रही थी कि किसी भी तरीके से जो शोशल मीडिया है उस पर अब कुस लगाए जाए जी हाँ उसकी अब शुरुआत हो चुकी है और ऐसे आठ यूटूब चैनल बंग कर दिये गए हैं जो सरकार से सवाल करते थे जो जन्च सरुकार की बात करते थे कौन-कौन चैनल है वो यह बतामबर के करके लेकिन यह समझे कि सरकार का जो भारत में सोशल मीडिया को नियतर करने का प्लान है वो लगातार जारी है और अब जिस तरीके से इन चैनलों को बेन किया गया है उनको यूटूब से हटा दिया गया है उससे आप अंदाले लगा सकते हैं कि कौन से चैनल है और किस तरीके से उनको बेन लगा दिया गया है महीं अगर बात करें कि दो समुधायों में यह जूट यह प्रोपोगेंड़ा के लानी की बात करें तो फिर तमाम जितने भी बड़े बड़े टीवी चैनल्स है चाहे वो आस्ता को जी हो ऐसे तमाम चैनल्स है जिनोंने बाकादा सरयाम जूट बोला राहूं गांदी का केस आपको याद होगा जब उन्होंने केरला में बायट दी थी लेकिन उसको जीनी उसके एंकर में उदेबुरकांड के संगधर्म में चलाया था साफ साफ उस बायट को जूटा पर उस गया था तो अगर कारवाई होनी चाहिए कोई प्रोपरगेंडा फिला रहा है जूटी खबरे फिला रहा है तो फिर मीडिया चैनलों पर भी होनी चाहिए आप सबको पता है जिस तरीके से लगातार मुसल्मानों के खिलाफ नफलत फिलाने का मामला हो या दलितों के खिलाफ उप्रोपरण को जस्टिफाई करने का मामला हो लगातार जो गोदी वीडिया है जो गोदी चैनल है वो इस तरीके की वीडियो दिखाते आए हैं आपको जो एजएड़ना है उसको प्रपोगेट करते हैं वहीं अगर एक सोचल मीडिया के ज़रीज जो छोटे मोटे पत्रकार हैं वो सरकार से सवाल करते हैं, सत्ता से सवाल करते हैं जर रोकार की आवाज हुषाते हैं तो उनको एंटी इंडिया बता कर उनको दोसमदाय के नफस्त फिलाने या जूटे वीडियो बनाने के आरूपन उनको बेंग कर दिया जाता है तो ऐसे हालात है आज इस तरीके से सरकार ने उना आज चेनलों को बेंग किया है वो साफ साफ जायब दिखाता है कि अब सरकार जो है शोशल मीडिया पर लगाम लगाने के पूरे मूड में हैं हो सकता है एक दिन जनीत आवाज बंदे एक दिन में नेशनल देस्टक वो लाइब टीवी हो तमाम इस तरीके के जो शोशल मीडिया पर मजबूती से बहुत जो कि आवाज उटाते हैं अब संक्यों को कि आवाज उटाते हैं जो सकता से सवाल करते हैं रोजगार की बात करते हैं अब उनको बैंक करने की तैयारी शुरू हो चुकी है जै हाँ उसमें सबसे पहला नंबर है लोकतंत्र टीवी जो पिछले कही सालों से लगातार सरकाल से सवाल कर रहा आपको याद होगा किसारांदोलन के दोरान जब लोकतंत्र टीवी ने एक बिने दूबे की म्यूडियो लगाया था कि इस तरीके से महराश्ट में अडानी गुरूप जो अनाच को रिस्टोर करने के लिए वहाँ पर वो गोडाउन बना रहा है उसकी ग्राउंड रिपोर्ट दिखाए थी जिसके बाद अडानी गुरूप ने इसी लोकतंत्र टीवी पे पांच करोड का जो है मानानी का जुर्माना कर दिया था आप सोचिए यही लोकतंत्र टीवी है जिसने अडानी के जो अनाच को स्टोर करने के लिए वोडाउन बनाये जा रहे थे उसको ग्राउंड पर जाकर रिपोर्ट किया था जिसके बाद पोड़ ने अडानी की तरफ से इन पर पांच करोड का जुर्माना बेन कर दिया गया है तो लोकतंत्र लगातार जो है इनकी नजरों में खटक रहा था और अब उसको बेन कर दिया गया है जी हाँ लोकतंत्र को आप सब जानते होंगे देखते होंगे किस तरीके से वो लगातार सकता से सवाल कर रहा था ये बात लगातार होती है ये कि दो हजाशोजा से मोदी से सवाल करना परदानमंत्री से सवाल करना देश से सवाल करना नहीं है तो देश से गदारी नहीं है कि सरकार देश नहीं हो सकता और उसी का फायदा आज उठाय जा रहा है जिस तरीके से आप अगर आप इन चेनलों की लिस्ट देखे हैं और इनका कंटेंट आप जाकर देखे हैं अगर अगर अवेलेबल मिलता है तो आप देखे हैं कि ये चेनल लगाता जो है जम सरुकार की बात कर रहे थे सता से सवाल कर रहे थे लेकिन सरकार ने इसको एंटी इंडिया कंटेंट बता कर जूटा प्रोपोगेंडा फेलाना बता कर इन पर बेल लगा गया है और अगर वाकई में जूटा प्रोपोगेंडा फेलाने वाले पर बेल लगाना है तो सबसे पहले बीजे का मामला एक अमन चोपड़ा आपको याद होगा कि जब राजिस्थान में एक मंदिर को तोड़ा गया था किस तरीके से उन्होंने जूटी वीडियो चला कर अपको फिलाने का काम किया था तो लगातार अगर आप प्रोपोगेंटा फिलाने के नाम पर एंटी इंडिया कंटे यह वरना आपकी आवाज को दबा दिये जाए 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 इसलिए आज भारत जो है वर्ल्ट रीडम इंडेक्स में सबसे बिचले इस तरह पर है यह आप सबको मालूम होगा और यह देखिए जो जो चैनल में हुए हैं मैं बताता हूं कि यह चैनल किस तरीके का कंटेंट प्रोवाइड करते थे आप यूटूब पर जाकर इकी वीडियो अभी भी आपको देखने को मिल जाएगी आप उससे अंदाले लगा सकते हैं कि सरकार ने क्यों और किसके चलते इंपर बेन लगा है सबसे पहले लोगतंत्र टीवी जो मैंने आपको बता है कि लगातार हो सर ता कि मुद्दे उठाता था जन्सरोकार के सवाल भी उसता था इसलिए उनको बेन कर दिया गया है और बहीं दूसरी तरफ यह देखे यू एंड वी टीवी है यह भी लगाता आप जन्सरोकार की आवाज उठाता था सवाल करता था आप इसकी यूटूब पर वीडियो कि यह क्या कर रहे थे यह वाकही में एंटी इंडिया यह दो समुताय में संपर्दाय वर्णे के लिए चन्सरोकहर के लिए देश को मचबूत करने वाली काम कर रहे तो यह देखिए और तीसरा चैनल बेखिये अमցरस्भी하게 का चैनल इनकी वीडियो पियाप देख सकते चै इनके 23 लाग सब्सक्राइबर थे और यह जो है यह भी इसी तरीके से सक्ता से सरकार से सवाल करते थे और इसको अगर आप इनकी वीडियो सोशल को इस पर यूटूब पर जाकर देखें कि वीडियो मिल जाएगी चैनल अवे लेवल नहीं है क्योंकि चैनल बेंड कर दिया गया है तो वीडियो से वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं कि यह किस तरीके का काम कर रहे थे और फिर आप अंदाजे लगा सकते हैं या ते कर सकते हैं कि वाकई में सरकार ने इस तरीके से इपरकारवाएं किये वो सई है या गलत है इसके अलावा ये देखिए सरकारी अपडेट है और सब कुछ देखो वहीं एक न्यूस की दुनिया जो पाटिस्तानी बैस है उसको भी बैन कर दे गया है उसकी बात हम नहीं करते हैं लेकिन जो भारत में जो छोटे-छोटे पत्रकार हैं जो अपने जितने उनके पास वेसिलिटी होती है ये जितने उनके पास विधाय होती है ये जितनी उनके पास होती है उसी में रहकर वो अपने डेवल पर जंता के लिए का चैनलों को टर्गेट करके जिसमें सबसे नाम है लोकतंच TV उनको बैन different of the ब्रोड कास्टिंग ने इनको बैंक किया है और उनकी उनके पीछे जो वज़े बताईए वो यह यह लोग थमनेल और जो कंटेंट होता था वो दो संपरदाय में भावना भड़काने या फिर ज्यादा एक्रेसिव कंटेंट इनके थमनेल में होता था जब कि हकीकत यह है कि य करते हैं हो सकता है किल हमारा नंबर परसो किसी ओर कर नंबर दला ये पीवी developing से तमां जो गढ़े बड़े चेनल है जो सोशल ब् Director ज्यों д č剥ा तיע मैं आड़कर सवाल करते हैं जन सरोकार के सवाल करते हैं उनपर अरुष लगाने की खोशे शुरू हो चुकी है मुह तंत्रकी मद्बूती के लिए काम करते हैं उन्हीं को दबाने की कोशिश की जा रही है इस वीडियो पर आपकी क्या रहा है कि आवाके में आज भारत शोशल मीडिया कंट्रोल करकर जिस तरीके से अरब कंट्रीज में होता है जो ताना साही जो रवया है डिक्टेटर्स बिएक्षू करिया